नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल माई हेल्थ सुरक्षा में अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, सब्सक्राइब और शेर करना ना भूले आज का अमारे टॉपिक है स्किन वाइटनिंग पे चेहरे को हम चमकता हुआ और गोरा कैसे बनाया है उसके लिए हमने लिया है सिर्फ दो प्रड़क्ट्स जो हमारे घर पे आसानी से मिल जाता है एक है नीबू और दूसरा है शेहद आईए देखते हैं सो करने का प्रोसेस यहां हमने एक पीला रसीला नीबू लिया है और दूसरी तरफ हमने लिया है शेहद यानि की हनी मैंने यहां डाबर ब्रैंट का हनी लिया है आप कोई भी ब्रैंट का हनी यूज का सकते हैं नीबू में विटामिन C होता है जो हमारे डेट सिल और टैन को रिमूफ करने के फायदिमन्थ होता है अन्दर अधर हैंड हनी हमारे स्किन में ग्लो लाती है और मॉश्टर लाती है इन दोनों का बैलन्स बहुत ही यूनीक है यह नहीं हमारे बॉडी के अंदर यानि की अंदर डिटॉक्स करता है पर बाहर भी हमारे स्किन को क्लियर करता है, क्लीन करता है, ग्लोई बनाता है और सारा टैन और डेट स्किल रिमूफ करता है हमने यहां पर एक आधा कता हुआ नीबू और उसमें थोड़ा शेहद को डुबो दिया है कुछ इस तरह का शेहद का रस और नीबू मिलकर अच्छे से कवर हो गये हैं और यह नीबू हम अपने चहरे पे घिसेंगे आपने चहरे पे आई्स और आइप्रेज के आसपास नागे से केरफुल हो जाए वहाँ पे अगर्वाइस आप इसको अपने पूरे चहरे पे उपने प्विवा अ सर्कुलर मोशन में और गूल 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 गुमा सकते है वे चहरे पे और यह बहुत ही instantly dry हो जाता है 5-7 मिनिट में यह आपका पूरा नीबू और शेहत का जो रस होता है आपके skin में absorb हो जाता है इसे हमारे pores tight हो जाते हैं हमारी flakiness, dryness जो ती skin पर वो भी चली जाती है आपको instant इसमें आपको आपका first layer of tan और डेटिसिल भी remove होते हुए दिखेंगे आप इसे एक बार लगाए आपको भी बेहत पसंद आएगा हफ्ते में इसे दुग बार लगाए, महिने में तीन-चार बार भी लगाए तब भी इसका असर काफी रहेगा अगर आपको पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले धन्यवाद